जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, आज हम बात करेंगे चंद्र ग्रहण 19 नवंबर 2021 के समय के बारे में कि इसका एग्जैक्ट टाइम क्या रहेगा और ये चंद्र ग्रहण किन किन देशों में दिखाई देगा, क्या ये चंद्र ग्रहण भारत में देखा जा सकेगा या फिर नहीं, और इस चंद्र ग्रहण का सूतक काल लगेगा या नहीं लगेगा, और सूतक काल का समय क्या रहेगा, भारत में इस चंद्र ग्रहण का क्या प्रभाव पड़ने वाला है, इन सभी टॉपिक्स के बारे में हम डिटेल में बात करेंगे। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल World Best Magic को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, 19 नवंबर 2021 को साल का दूसरा और आखिरी चंद्र ग्रहण लगने वाला है। ये कार्तिक माह के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा के दिन शुक्रवार को लगने वाला है और इस बार कार्तिक पूर्णिमा का संयोग भी बनेगा। साथ ही 19 नवंबर को लगने वाला चंद्र ग्रहण खंडग्रास यानी आंशिक चंद्र ग्रहण है। इसमें पृथ्वी चंद्रमा को आंशिक रूप से ढक लेगी, यानी इसमें चंद्रमा का कुछ ही भाग पृथ्वी की छाया में आएगा। आपको बता दें कि ये चंद्र ग्रहण वृषभ राशि और कृतिका नक्षत्र में लगने जा रहा है, इसलिए इस चंद्र ग्रहण से जो लोग सबसे ज़्यादा प्रभावित रहेंगे वे हैं वृषभ राशि और कृतिका नक्षत्र के लोग। इन्हें इस चंद्र ग्रहण के समय खास सावधानी और उपाय करने चाहिए ताकि इन्हें कोई भी प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े। आपको बता दें कि ये चंद्र ग्रहण मुख्य रूप से पश्चिम अफ्रीका, पश्चिम यूरोप, उत्तरी दक्षिणी अमेरिका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी America, Asia, Australia, Britain, Indonesia, Canada, रूस, ग्रीनलैंड, थाईलैंड, चीन, अटलांटिक और प्रशांत महासागर में दिखाई देगा। लेकिन ये चंद्र ग्रहण संपूर्ण भारत में दिखाई नहीं देगा, क्योंकि ये चंद्र ग्रहण जब शुरू होगा तब भारत में दिन निकला होगा। ऐसे में भारत के कुछ क्षेत्रों में ये चंद्र ग्रहण सिर्फ ग्रस्तोदय के रूप में ही दिखाई देगा। दोस्तों, ये चंद्र ग्रहण भारत के सिर्फ पूर्वी क्षेत्रों में देखा जा सकेगा। इसे भारत के असम और अरुणाचल प्रदेश के कुछ क्षेत्रों में बहुत ही थोड़े समय के लिए चंद्रोदय के समय देखा जा सकेगा।
क्योंकि ये चंद्र ग्रहण संपूर्ण भारत में दिखाई नहीं देगा, इसीलिए इसके सूतक का विचार भी संपूर्ण भारत में नहीं होगा। लेकिन जिन स्थानों में यह चंद्र ग्रहण दिखाई देगा, वहाँ पर इस चंद्र ग्रहण का सूतक काल माना जाएगा। वहाँ पर ग्रहण व सूतक के सारे नियम मान्य होंगे, यानी कि भारत के पूर्वी क्षेत्रों में ही केवल इस चंद्र ग्रहण का सूतक मान्य होगा। या जिन देशों में यह चंद्र ग्रहण दिखाई दे रहा है, वहाँ पर चंद्र ग्रहण शुरू होने के नौ घंटे पहले ही सूतक काल लग जाएगा। और बात करें सूतक काल के समय की, तो इस चंद्र ग्रहण के सूतक काल की शुरुआत 19 नवंबर 2021 की प्रातःकाल दो बजकर बत्तीस मिनट पर होगा, जो कि चंद्र ग्रहण के साथ ही यानी 19 नवंबर 2021 की शाम को पाँच बजकर चौंतीस मिनट पर समाप्त होगा। दोस्तों, इस ग्रहण का धार्मिक दृष्टि से भारत के सिर्फ पूर्वी राज्यों को छोड़कर अन्य राज्यों में कोई भी महत्व नहीं होगा। इसमें किसी भी प्रकार का यम, नियम, सूतक आदि मान्य नहीं होगा। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र में चंद्र ग्रहण को अशुभ घटना माना जाता है। चंद्रमा मन का कारक होता है और जब भी चंद्र ग्रहण लगता है तो इसका सभी राशियों पर पूरा पूरा प्रभाव पड़ता है, क्योंकि जब भी चंद्र ग्रहण जैसी घटना होती है तो वह हर जीव जंतु, प्रकृति तथा मानव जीवन पर भी असर डालती है। चंद्र ग्रहण के समय वायुमंडल में निगेटिविटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, इसलिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी यह रहेगा कि ग्रहण के समय आप चाहे भारत में हो या फिर किसी भी देश में, चंद्र ग्रहण के समय किसी भी तरह के शुभ कार्य आपको नहीं करने चाहिए, क्योंकि इस समय ग्रहण योग रहेगा। इसीलिए इस समय कोशिश करें कि कोई भी ऐसा कार्य ना करें जो आपके जीवन पर प्रभाव डाले, क्योंकि चंद्र ग्रहण के दौरान चंद्रमा पीड़ित अवस्था में होते हैं। दोस्तों, गर्भवती महिलाओं को चंद्र ग्रहण के समय खास सावधानी बरतने की सलाह दी जाती है। इसलिए जिन जगह पर चंद्र ग्रहण का सूतक मान्य होगा, वहां की गर्भवती लेडीज को सूतक व ग्रहण के समय विशेष सावधानी रखनी चाहिए। लेकिन भारत में गर्भवती महिला को ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आप चाहें तो सिर्फ ग्रहण के समय सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ बातों का ध्यान रख सकती हैं। बस आप ग्रहण के समय घर पर ही रहें, बाहर ना निकलें और किसी भी नुकीली चीज़ का इस्तेमाल ना करें। आप इस समय चाकू, कैंची आदि का इस्तेमाल ना करें। दोस्तों, ग्रहण में किया गया दान सभी लोगों के लिए फलदायी होता है, इसीलिए आप चाहें तो पुराने कपड़ों या पुराने जूतों का दान करें।
या फिर चंद्र ग्रहण समाप्त होने के बाद आप सफ़ेद चीज़ों का दान करें। साथ ही ग्रहण के समय ज़्यादा से ज़्यादा चंद्रमा के मंत्रों का जाप करें या भगवान शिव जी के मंत्र ओम नमः शिवाय का जाप करें, इससे आपको लाभ मिलेगा। चलिए अब बात करते हैं कि यह चंद्र ग्रहण किस समय दिखाई देगा। तो आपको बता दें कि इस चंद्र ग्रहण का छाया में प्रवेश 19 नवंबर 2021 की सुबह ग्यारह बजकर बत्तीस मिनट पर हो जाएगा और ग्रहण का स्पर्श काल 19 नवंबर 2021 की दोपहर को बारह बजकर उनचास मिनट पर होगा और ग्रहण का मोक्ष काल 19 नवंबर 2021 की शाम को चार बजकर सत्रह मिनट पर होगा और इस ग्रहण का छाया से मोक्ष 19 नवंबर 2021 की शाम को पाँच बजकर चौंतीस मिनट पर हो जाएगा। कुल मिलाकर देखें तो इस चंद्र ग्रहण की कंप्लीट अवधि लगभग छः घंटा दो मिनट की रहेगी। दोस्तों, ये समय भारत के अनुसार है। इस समय भारत में दिन होगा, जिस वजह से ये चंद्र ग्रहण भारत में बहुत ही कम समय के लिए दिखाई देगा। सिर्फ भारत के पूर्वी क्षेत्रों में ही ये चंद्र ग्रहण देखा जा सकेगा, अन्यथा संपूर्ण भारत में ये चंद्र ग्रहण दिखाई नहीं देगा। और अगर आप अपने देश या शहर में चंद्र ग्रहण का समय जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में अपनी सिटी या कंट्री का नाम लिखकर पूछ सकते हैं। मैं आपको आपके सिटी व कंट्री का एग्जैक्ट टाइम बताऊंगी। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें। और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।